डुंडा एवं जाल समीतियों के किसानों ने किया चक्का जाम राज्य सरकार द्वारा धान खरीदी की तीथी बढ़ाय जाने के पांचवे दिन भी जिले के धान खरीदी केंद्रों में धान की खरीदी नहीं उपई जिसे लेकर गाउं के किसानों ने डुंडा समीती एवं जाल समीती के सामने चक्का जाम का विरोध पलदर्शित किया जिले के 13,000 किसानों दौरा धान को सुसाइटी में रखा गया है किन्तु अभी तक उनके समद्ध में किसी तरह के दिशा निर्देश ना तो समीतीयों को भी दिया जा रहा है ना इखाद विवाग को वहीं 20 तारीकों खरीदी के अंतिम्दिती होने के कारण किसान इस बात को लेकर आशंकित नजर आ रहे हैं कि कहीं उनके धान को खरीदने से राज्ज सरकार इंकार न कर दे किसान गुरुवार को भी बारदाना की कमी होने के कारण आक रोशिद नजर आए इस बीच किसानों ने अपने धान को समीतीयों मिला कर रख दिया जिनोंने समीतियों दोरा टोकन आवंटित किया है लेकिन बार दाने के अबाव में खरीदी नहीं की जा रही है वहीं किसानों की हितैशी कहे जाने वाले जन प्रतिनीदी अब तक किसानों के हित्में सामने नहीं आये है डुंडा समीती के सामने किसानों ने चक्का जाम कर दिया और जिम्मेदार अधिकारी की मौजूदगी न होने के कारण किसानों को समझाईश देने कोई भी नहीं है किसानों के दोरा चक्का जाम किये जाने से आपात कालीन सेवा भी बाती दो हो रही है किसानों ने डुंडा समीती में जाकर अधिकारी वा करमचारियों से धान खरीदी के बारें पूछने पर कोई इश्पर्ष्ट जवाब देने से कत्रा रहे हैं लेखे लगें जाना में अग्यादे और आज तो गाड़ों को अंदर जाने भी नीजाया रहा है और शासन की और से जोजना है आज उसका आखरी येट भी है व्मत कर दो किसान कहाँ अधिकारी ने कोई निधर बतार कि तुए और उनकी किरेंगे नि 그래도 कहा जा जए जाए हपाजने कि कोई बोओन नुग हाज सक्वेर्स तक किसान करें किसे किसानों को movements पाज आप सब्सक्रों भूम करें किसानों को थ campeonaANG अर्जेंट में जा रहा था बोर भरने लें खड़े नहीं तो चक्ता जाम कीज़